Hello friends, welcome back to study portal. Study portal में आपका एक बार फिर से स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करेंगे Computer एमसीक्यू 20 क्वेश्चंस हम इस वीडियो में यहाँ पर देखेंगे। ये टेस्ट सीरीज नंबर 2 है। तो फर्स्ट हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप चैनल पर जाकर वो विजिट कर सकते हैं। उसमें भी हमने 20 से 25 क्वेश्चंस को जो है डिस्कस किया था। तो ये क्वेश्चंस आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपका Computer का पोर्शन आता है, जैसे कि आपका बैंकिंग में आता है, आपका केवीएस में है, आप या आप टीजीटी या PGTComputer के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो ये पोर्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, पहली बार सुन रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, the ability to find an individual item in a file immediately. कि आपको अगर कोई इंडिविजुअल आइटम फाइंड करना है किसी भी फाइल में इमीडिएटली एकदम से, तो आप कैसे फाइंड करोगे? क्या तरीका हो सकता है? क्या वो सिक्वेंशियल एक्सेस है, file allocation table, direct access, directory या नन ऑफ these? तो इन पांचों में से आपको बताना है कि क्या आंसर है। तो आंसर जो आपका यहाँ पर है वो क्या है आपका सी। आप डायरेक्ट एक्सेस से आप जो है इजीली किसी भी आइटम को फाइल में से फाइंड कर सकते हो, खोज सकते हो, सर्च कर सकते हो। तो थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट रहेगा। अगला question, dash helps in capturing raw data and entering into computer system. यहाँ पे आपको ये फिल करना है कि यहाँ पे क्या आएगा, क्या जो हेल्प करता है आपके रो डाटा को कैप्चर करता है और उसको Computer सिस्टम में एंटर कर देता है। तो क्या एंटर करेगा? कुछ एंटर करना है तो क्या आएगा? सीपीयू होगा, आईसी यानी कि integrated circuit, input device, motherboard या नन ऑफ these. कौन सा ऑप्शन रहेगा? ऑप्शन जो आपका करेक्ट रहेगा वो रहेगा आपका थर्ड इनपुट डिवाइस। अगर आप लोगों ने टेस्ट सीरीज 1 देखी है तो वहां पे हमने डिस्कस किया था इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस क्या होते हैं। सपोज ये आपका Computer है, ठीक है, इसके साथ आपने क्या सीपीयू होता है आपने देखा है, कीबोर्ड है, माउस है। तो ये क्या है? कीबोर्ड, माउस आपके क्या है? ये इनपुट डिवाइस है, क्योंकि ये इनको इंस्ट्रक्शंस देते हैं। माउस से आप सर्कल यहाँ पे देखते हो, जैसे कि ये मैंने माउस हिलाया तो आप जो भी है वो देखेंगे, ठीक है। और इसके अलावा जैसे प्रिंटर होता है तो प्रिंटर से आप जो है पेज प्रिंट आउट निकालते हो, उस पर सारा का जो टेक्स्ट है वो विजिबल होता है, तो वो आउटपुट डिवाइस है। स्पीकर का एग्जांपल लें तो स्पीकर क्या है? स्पीकर भी एक आउटपुट डिवाइस है। क्यों? क्योंकि उससे आपको साउंड सुनाई देती है। तो इनपुट और आउटपुट डिवाइस आपको इजिली पता होना चाहिए।
Next question, computers connected to a LAN can, अगर कंप्यूटर्स को आप लैन से कनेक्ट कर दे, लैन क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क, ये फुल फॉर्म भी आपको याद होनी चाहिए। लैन क्या होता है? Local area network. तो क्या होगा? रन फास्टर, तेजी से भागेगा, गो ऑनलाइन, ऑनलाइन चला जाएगा, share information and share peripheral equipment, जो भी इंफॉर्मेशन है वो शेयर कर लेगा, और जो भी पेरिफेरल इक्विपमेंट है, सपोज कि कोई लैब है, लैब में ढेर सारे Computer हैं और एक जो है प्रिंटर लगा हुआ है वो लैन पे कनेक्टेड है, तो क्या वो उस प्रिंटर को, ये होते हैं जैसे पेरिफेरल डिवाइस, तो ऐसे डिवाइस को जैसे प्रिंटर है तो वो इसको कनेक्ट कर लेगा, क्या ये होगा? ईमेल या नन ऑफ these. तो कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा? आंसर जो आपका करेक्ट होगा वो होगा आपका थर्ड, इंफॉर्मेशन शेयर कर देगा और जो भी पेरिफेरल इक्विपमेंट है वो भी आपके जो है शेयर कर लेगा। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। Next question, title bar, ribbon, status bar, views and document workspace are factor of dash of the words. Title bar क्या होता है? कल हमने डिस्कस किया था। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड भी खोल रहे हो तो यहाँ पर आप जो देखोगे सबसे ऊपर वो क्या है? आपकी टाइटल बार है। यहाँ पे आपके तीन बटन होते हैं, ये मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और यहाँ पे क्लोज। और यहाँ पे सपोज माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खुला है तो यहाँ पे क्या लिखा होगा? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो ये क्या है आपका? ये है आपकी टाइटल बार, ठीक है। Ribbon, status bar, status bar क्या होती है आपकी? आपकी जो नीचे होती है, जो सबसे नीचे होगी, जैसे ये पेज है, पेज के जो नीचे होती है यहाँ पर स्टेटस आपको दिखाई देता है। मान लो इतने वर्ड्स हैं, ठीक है, या पेंट वगैरह आप खोलते तो इतना साइज है, ठीक है, यहाँ पे कुछ और, तो इस तरीके की जब आप एक्सेल वगैरह खोलते हो तो सम इतना है, काउंट इतना है। तो ये जो नीचे नीचे वाली बार क्या होती है आपकी? स्टेटस बार होती है। व्यूज या डॉक्यूमेंट का वर्क स्पेस, डॉक्यूमेंट का वर्क स्पेस क्या, जो बीच में वर्क स्पेस बचता है जहाँ पे आप काम करते हो, ऊपर बार्स होती है, टाइटल बार्स, आपकी मेन्यू बार्स, आपकी फॉर्मूला बार, नीचे स्टेटस बार। तो ये बीच में जो आपके लिए वर्क स्पेस होता है जहाँ पे आप काम कर सकते हो, ये वर्क स्पेस, तो इसको क्या बोलते हैं आप? ये किस चीज के फैक्टर है, कौन से प्रोग्राम के? विंडोज के हैं, ये ब्राउजर के हैं, एक्सप्लोरर के हैं, वेबसाइट के हैं या नन ऑफ this. कौन सा ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट होगा? आपका जो ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा वो होगा आपका ए, ये विंडोज के हैं। अगर आप कोई भी विंडो ओपन करते हो तो उसमें आपको ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं। Next question, which is the slowest internet connection service? इनमें से जो पांच ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से सबसे स्लोएस्ट, सबसे जो स्लो चलती है, सबसे धीमी चलती है, वो कौन सी इंटरनेट कनेक्शन सर्विस है? डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, इसको हम क्या बोलते हैं? डीएसएल। तो digital subscribe line, T1, cable modem, lease line या डायल अप सर्विस। तो सबसे जो स्पीड में कम होती है वो कौन सी होती है? Dial up service. याद आपको पहले जो मोडम आते थे, डायल अप सर्विस होती थी, उसमें आप जो है एक मोडम लगाएंगे Computer पे और उसमें एक नंबर होगा, आप उसको डायल अप करेंगे फिर जाके आपको कनेक्शन मिलेगा। तो वो सबसे स्लोएस्ट सर्विस होती है dial up service. Next, Software for organising storage and retrieval of information, कौन सा आपको सॉफ्टवेयर का नाम बताना है कि क्या सॉफ्टवेयर होता है और क्या बोलते हो आप उसके, जो स्टोरेज को ऑर्गेनाइज करने के लिए और इंफॉर्मेशन को रिट्रीव करने के लिए हेल्प करता है। क्या वो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, डाटाबेस होता है, डाटाबेस प्रोग्राम, डाटा वेयरहाउस या नन ऑफ these. Answer जो आपका यहाँ पर करेक्ट है वो क्या है, D, data warehouse. Data warehouse क्या होता है, डाटा को स्टोर करता है और डाटा को रिट्रीव कर देता है। जैसे कि मान लो कोई भी, आजकल तो गवर्नमेंट में भी ऑनलाइन हो गया है, कोई भी आपने गवर्नमेंट में आप कोई काम करवाने जाते हो, कोई सर्टिफिकेट बनवाने जाना है या कोई भी आपको पुराना रिकॉर्ड निकलवाना है, तो पूरा बड़ा सा एक रूम होता है, सारी फाइल्सें उसमें इकट्ठी होती हैं, तो वो क्या है उनका, वो उनका वेयर हाउस है। तो डाटा वहां पे कलेक्ट है, वो उनका क्या हो गया, डाटा वेयर हाउस। इसी डाटा को अगर हम अब ऑनलाइन कर देंगे तो क्या हो जाएगा, हमारा डाटा वेयर हाउस ऑनलाइन आ जाएगा, तो हम उसको ऑर्गेनाइज को स्टोरेज भी कर सकते हैं और कोई भी इंफॉर्मेशन निकालनी तो बस हमने कंट्रोल F किया, सर्च किया और हमने फैच कर लिया। तो इस तरीके से हमारा क्या होता है, ये डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ACDRW। अब RW क्या है और CD क्या है? CD की अगर फुल फॉर्म आपसे पूछा जाए तो CD होती है कॉम्पैक्ट डिस्क, ठीक है। यहाँ पे दिया गया है RW, RW is read कर सको आप उसको, राइट कर सको, तो read write. CD RW disc क्या है, has a faster access than an internal disk, it is a form of optical disc, so it can be only written once, holds less data than a floppy disk, can be erased and rewritten। तो फ्लॉपी डिस्क भी इसी तरीके से काम आती थी जैसे कि CD में आप डाटा लिखते हो, तो अगर आपके पास कोई ब्लैंक CD है, आप उसमें डाटा लिखते हो तो वो क्या है, वो आप उसको CD को राइट कर रहे हो। और अगर कोई भरी हुई CD है उससे आप कुछ मान लो सॉन्ग सीडी में आप वो प्ले करते हो तो वो क्या है, वो रीड इंफॉर्मेशन कर रही है और आपके पास जो है जो भी इसके अंदर है वो आपको शो हो जाता है। तो इनमें से आपको बताना पांच ऑप्शन में से क्या होता है, क्या एक इंटरनल डिस्क से ज्यादा फास्टर एक्सेस होती है एक CD की, जो हमारे लैपटॉप में डेस्कटॉप में इंटरनल डिस्क होती है, क्या उससे फास्ट होती है CD, या ये एक ऑप्टिकल डिस्क होती है जिसको आप एक ही बार लिख सकते हो? क्या CD में एक ही बार लिखा जा सकता है, आप उसको दोबारा से रिरेज करके क्या दोबारा से फिल कर सकते हैं? सोचिए इस बात को। Hold less data than a floppy disk, floppy disk से कम डाटा को स्टोर करती है, can be erased and rewritten, या फिर CD को आप इरेज कर सकते हो डाटा को, उसको दोबारा रीराइट कर सकते हो। तो RWCD का मतलब ही यही होता है कि वो रीड राइट है, यानी कि आप उसको रीड कर सकते हो, राइट कर सकते हो, फिर से वापस से इरेज करके फिर से दूसरा चीजें उसमें आप फिल कर सकते हो। Next question, a set of step by step procedures for accomplishing a task is known as, इनमें से आपको बताना है कि क्या है वो, algorithm, hardware program, software bug, firmware program या नन ऑफ these.
तो इनमें से जो ऑप्शन करेक्ट है वो आपका ए है, एल्गोरिथम। एल्गोरिथम होता है एक सेट ऑफ प्रोसीजर। एल्गोरिथम में क्या होता है कि एल्गोरिथम में आप सेट बनाते हो कि स्टेप 1 पे आपको ये करना है, स्टेप 2 पे आपको ये करना है, 3 पे ये करना है, 4 पे ये करना है, 5 पे ये करना है। तो इस तरीके से एक सेट ऑफ प्रोसीजर्स होता है जिससे जरिए आप काम करते हो। तो एक काम करने का पूरा प्रोसीजर, तो उसको आप क्या कहते हो, एल्गोरिथम। ठीक है, ये आपको याद रखना है। Next, a field that uniquely identifies which person, thing or event then record describes it. कोई फील्ड जो एक यूनिकली आइडेंटिफाई करती है, चाहे कोई पर्सन है, कोई थिंग है या कोई इवेंट है रिकॉर्ड का, तो वो क्या है, फाइल है, डाटा है, फील्ड है, की है या नन ऑफ these. Answer आपका यहाँ पे क्या रहेगा? आंसर जो भी आपको आता है या आपको नहीं भी आता तो गेस करिए, कमेंट सेक्शन में अपने आंसर को आप कमेंट करते रहिए ताकि आपको पता चले कि आप कहाँ पे अभी जो है स्टैंड करते हो और कितना और आपको मेहनत करने की जरूरत है। तो डी ऑप्शन की है इसका आंसर। ए फील्ड जो यूनिकली आइडेंटिफाइज करती है, यूनिकली आइडेंटिफाइज, ये आपको ध्यान रखना है। तो यूनिकली आइडेंटिफाई करती है कि किसी पर्सन को, थिंग को, इवेंट को, तो उसको हम क्या कहते हैं, की है हमारी वो। ठीक है, next, which of the following is not true about RAM. RAM के बारे में इनमें से कौन सा जो है वो ट्रू नहीं है? इनमें से आपको बताना है कि कौन सी इसमें से सच्चाई नहीं है। 5 ऑप्शन दिए गए हैं, 5 ऑप्शन में से आपको पता लगाना है कि कौन सा करेक्ट नहीं है आपका। तो ऐसे क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ेंगे, इसमें पूछा गया है नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन क्या है, RAM is a temporary storage area. क्या रैम टेम्पररी स्टोरेज एरिया है? RAM is the same as hard disk storage. क्या रैम उसी की तरह एक सेम है जैसे कि हार्ड डिस्क स्टोरेज होती है? RAM is volatile, क्या रैम वोलेटाइल होती है? Information stored in RAM is gone when you turn the computer off. जब आपकी कोई भी इंफॉर्मेशन अगर रैम में सेव होती है तो अगर आप Computer को बंद कर देते हो वो इंफॉर्मेशन चली जाती है। क्या ऐसा होता है? तो ऑप्शन जो आपका करेक्ट है वो आपका B, RAM is same as hard disk storage. Hard disk storage की तरह ही आपकी होती है रैम होती है आपकी। फुल फॉर्म अगर आपसे पूछी जाए तो फुल फॉर्म है आपकी random access memory, random access memory. इसी तरीके से एक रोम होता है, रोम होता है रीड ओनली मेमोरी। तो ये आपको सारी सारी की फुल फॉर्म याद रखनी है। नेक्स्ट चलते हैं, the two major categories of software include. Software की आपको टू मेजर कैटेगरी बतानी है, operating system and utility, personal productivity and system, system and application, system and utility या नन ऑफ these. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट रहेगा? करेक्ट ऑप्शन ये आपका यहाँ पर है सी, सिस्टम, या तो कोई सॉफ्टवेयर सिस्टम सॉफ्टवेयर है या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है? जो भी आपके सिस्टम के लिए हेल्पफुल और कुछ एप्लीकेशन में आप हेल्पफुल होते हैं। जैसे कि एप्लीकेशन के लिए हम अभी क्या यूज कर रहे हैं, MS office का हम यूज कर रहे हैं, MS power point. तो ये क्या है? एप्लीकेशन है, इसके जरिए हम कोई एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं और उसको हम यूज कर पा रहे हैं इधर, तो ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। और कुछ होते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर, जैसे कि मान लो कि डोस है, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये क्या है? सिस्टम है। तो ये हम आपको एक क्लास में क्लियरली करवा भी देंगे कि छोटी छोटी डेफिनेशंस जो आपको याद रखनी है और जिनसे क्वेश्चन आ सकते हैं, तो वो हम क्लास में थ्योरी वाइज भी करेंगे। नेक्स्ट करते हैं, the main directory of a disk is called directory. जो मेन डायरेक्टरी होती है किसी डिस्क की, उसको आप क्या कहते हो? रूट, सब, फोल्डर, नेटवर्क या नन ऑफ these. Answer आपका रहेगा रूट डायरेक्टरी। जो मेन डायरेक्टरी होती है उसको आप हमेशा रूट डायरेक्टरी बोलते हो। अगर आपने देखा भी है, जैसे इस तरीके से स्टार्ट होता है, आप लिखते हो सी फोल्डर में जाके, यहाँ पे जाके, यहाँ पे जाके ये, तो जो मेन डायरेक्टरी है वो आपकी रूट डायरेक्टरी, तो आप उसको बैक स्लैश से भी रिप्रेजेंट कर देते हो कि ये बैक स्लैश के बाद आपकी क्या है, रूट डायरेक्टरी है। नेक्स्ट देखते हैं, विंडो 95, विंडो 98, विंडो 90 क्या है ये? हम फर्स्ट क्लास में भी डिस्कस कर चुके हैं। ये क्या है? क्या ये प्रोसेसर है? नहीं। प्रोसेसर क्या होता है? AMD का है, मतलब इंटेल का है, i3, i5, i7, ये क्या है? प्रोसेसर हमारे। डोमेन नेम है। डोमेन नेम कैसे? जब आप कोई भी वेबसाइट करते हो www.google.com, तो .com क्या है आपका? कमर्शियल, ठीक है। .in करोगे तो इंडिया, .gov करोगे तो गवर्नमेंट, .edu करोगे तो एजुकेशन। ये क्या है आपके सारे? ये आपकी डोमेन है। डोमेन आपकी स्पेसिफाई करते हैं कि किस बिजनेस के। .in लगी हुई है तो वो इंडिया की वेबसाइट है, .gov लगी हुई है तो वो गवर्नमेंट वेबसाइट है, .edu लगा तो वो एजुकेशन वेबसाइट है। इससे आप पता लगा सकते हो क्या वो मॉडेम है या ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम होती है विंडोज। विंडो के अलावा ऑपरेटिंग सिस्टम कौन कौन से होते हैं? डोस होता है, जैसे आपका लाइनेक्स होता है, उबंटू होता है, मैकिंटोश होता है, ठीक है। इस तरीके से आपके ये ऑपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं। यूनिक्स है, तो ये आपको चीजें याद रखनी है। तो ऑप्शन आपका जो करेक्ट रहेगा वो क्या रहेगा आपका? फोर्थ ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट है, ऑपरेटिंग सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The physical arrangement of elements on a page is referred to as a document. अगर आप कोई भी फिजिकल अरेंजमेंट करते हो किसी पेज पर, वो क्या कहला जाता है उस डॉक्यूमेंट का? फीचर है वो, उसके फॉर्मेट है, पेजिनेशन, ग्रिड या नन ऑफ these. कौन सा ऑप्शन आपका इसमें से यहाँ पर करेक्ट रहेगा? तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आंसर आपका करेक्ट रहेगा बी, वो उसका फॉर्मेट है कि पेज का फॉर्मेट कैसे रखते हो। कोई भी पेज है आप उस पर बॉर्डर लगा रहे हो, वो भी एक फॉर्मेट में ही आता है कि उसका फॉर्मेट में आप बॉर्डर लगा रहे हो, डिजाइन कर रहे हो उसका, ठीक है। फॉर्मेट में आपने पेज पे लाइंस में स्पेसिंग देनी है, नहीं देनी है, पैराग्राफ से पहले स्पेसिंग देनी है, नहीं देनी है, टेक्स्ट आपका लेफ्ट होगा, सेंटर होगा, राइट होगा या जस्टिफाई होगा, तो वो चीज आपकी किस में आती है, फॉर्मेट में आती है। Next question, Most world wide web, world wide web क्या है? WWW, ये इसकी फुल फॉर्म है, world wide web. Most world wide web pages contains commands in the language. ज्यादातर जो वेब वाइड पेज होते हैं, WWW पे जो होते हैं, वो लैंग्वेज कौन सी कमांड जो है कौन सी लैंग्वेज में होती है? NIH, URL, HTML, IRC, FTP। तो ये क्वेश्चन हमने अलग तरीके से टेस्ट सीरीज 1 में भी किया था। आंसर आएगा आपका C, HTML। HTML की फुल फॉर्म क्या थी? अगर आप सभी ने टेस्ट सीरीज 1 देखी है तो आप सभी को पता होगा, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो ये आपको याद रखनी है। नेक्स्ट देखते हैं, the software tools that enable a user to interact with a computer for specific purpose are known as. Software tool जो कि किसी यूजर्स को अनेबल करते हैं कि वो Computer के साथ इंटरेक्ट कर सके किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए, तो उसको हम क्या कहते हैं? हार्डवेयर बोलेंगे उसको, नेटवर्क सॉफ्टवेयर बोलेंगे, शेयरवेयर बोलेंगे, एप्लीकेशंस या नन ऑफ these. Answer आपका जो यहाँ पे रहेगा वो क्या है? D, applications. Applications are the software tools that enables a user to interact with a computer for specific purpose. आप Computer से, जैसे मैंने एग्जांपल के बताया, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, ये हमारी एप्लीकेशन है, पेंट है, VLC media player है, एडोब रीडर है, तो ये सब क्या हमारी एप्लीकेशंस है। Information on a computer is stored as, information जो Computer पे स्टोर्ड होती है कैसे होती है? एनालॉग फॉर्म में, डिजिटल, मॉडेम, what या नन ऑफ these. तो आंसर कौन सा होगा? आंसर आपका बी, डिजिटल डाटा आपका सेव होता है। ये सब क्या है? Digital data. और डाटा Computer पे कैसे सेव होता है? 0 1 की फॉर्म में, 1 0 1 0 0 1 1, तो 0 1 की फॉर्म में ही Computer पे जो है डाटा सेव होता है, ये आपको ध्यान रखना है। A dash shares hardware, software and data among authorised user. आपको बताना है इन पांचों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। नेटवर्क शेयर करता है hardware software data between among authorised users, या प्रोटोकॉल शेयर करता है, हाइपरलिंक शेयर करता है, ट्रांसमीटर या नन ऑफ these. Answer जो आपका करेक्ट रहेगा वो रहेगा ए। एक नेटवर्क, जब एक नेटवर्क के अंदर तहत जुड़े होंगे सारे हार्डवेयर सॉफ्टवेयर डाटा, तभी जो है वो आपस में शेयर हो पाएंगे अमंग ऑथराइज्ड यूजर्स। नेक्स्ट देखते हैं, To take information from one source and bring it to your computer is referred to as। आपको एक सोर्स से आपको इंफॉर्मेशन ला रहे हो और वो इंफॉर्मेशन आप अपने Computer पे सेव कर रहे हो या उसके पे ला रहे हो, तो वो क्या चीज कहलाएगी? ये प्रोसेस क्या कहलाएगा? अपलोड करना। अपलोड होता है कि आपने अपने सिस्टम से कोई चीज कहीं और पे अपलोड की, वहां पे आपने सेंड की, वो होता है अपलोड। डाउनलोड करना, ट्रांसफर करना, डीलिंग करना, नन ऑफ these. तो आंसर आपको पता ही होना चाहिए क्या है ये। ये आप डाउनलोड करते हो, कोई भी चीज आपको दिख रही है, आपको मूवी दिख रही है, कोई सॉफ्टवेयर दिख रहा है, तो आपने वेब पे देखा और उसको अपने Computer पे डाउनलोड करके सेव कर लिया। तो सेव डाटा को आपको सेव करना है तो वो क्या है आपका बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, download.
Computer programs are written in a high level programming language. However, the human readable version of a program is called. जो Computer प्रोग्राम्स की अगर हम बात करें तो computers program high level language में, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखे होते हैं, लेकिन जो ह्यूमन रीडेबल वर्जन है प्रोग्राम का वो क्या होता है? Cache, instruction set, source code, word size या नन। आंसर आपका जो रहेगा वो रहेगा सी, सोर्स कोड। जो ह्यूमन रीडेबल वर्जन होता है, जो ह्यूमन पढ़ सकता है, उसको हम क्या बोलते हैं? Source code. तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट, तो आज की वीडियो में था दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। तो thank you so much, bye bye, take care. अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you so much, bye bye.